हेलो फ्रेंज मेरे चानल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ पीज पुलाव की रेसिपी शेयर करनेगें। पीज पुलाव या मटर पुलाव को कुकर में बनाने जा रहे हूं।। चलिए रेसिपी। शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप नॉर्मल राइस 30 मिनिट के लिए सोग करके रखा है, 30 मिनिट के बाद सारा पानी निकाल देंगे, यहाँ पे कुछ मसाले लिया है, और मटर लिया है, दो लिटर का कुकर है, इसमें तीन बड़े चम्मच तेल डाला है, एक टीस्पून जीरा डाला ह गैस को दीमी रखा है, और इसमें मसाले डालेंगे, एक टेज पत्ता, इसमें एक टेज पत्ता, एक इंच दालचीनी, एक बड़ी दो हरी इलाइची, तीन से चार लॉंग, दो टुकडे जावीत्री डालेंगे, और अच्छी तरह से एक से दो मिनिट के लिए भून लेंग और इनको भी अच्छी तरह से मसालों के साथ भून लेंगे, इसमें सोक किया हुआ चावल सारा पानी निकालके डाल देंगे, और इसको दो मिनिट के लिए अच्छी तरह मसालों के साथ मटर के साथ भून लेंगे, ताकि मसाला और मटर का टेस्ट चावल में आ जाए, और इसमें अब एक कप और तीन चोटाई कप गरम पानी डालेंगे, थंडा पानी नव डालें, गरमी डालें, इसका स्वार बहुत अच्छा लाता है, अच्छी तरह से मिला के कुकर को ढखके रख देंगे, दीमी आंच में, आठ से दस मिनिट के लिए पका लेंगे, स्वाधा नुसार नमक डालेंगे, दस मिनिट के बाद, और दस मिनिट अड़ा करने के लिए रखेंगे, और ये मटर पुलाव या पीज पुलाव बनके रेडी हो गया, आप देख सकते हैं, चावल कितने दानेदार पके हुए हैं, अब इसमें कटा हुआ हरा धनिय डालेंगे, आप देख सकते हैं, कितने दानेदार बना हैं, कटा हुआ हरा धनिय डालेंगे, और इसको डाल फ्राइ या बटर मिल्क करी के साथ सर्व करेंगे, अगर इनकी रेसिपी चाहिए, तो आप प्लीज कमेंट करके बताएं, अगर इनकी रेसिपी अच्छी लगे, तो लाइक करें, शेयर करें, नहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, धन्यवाद।